Hello students of class two, Hindi class में आप सबका स्वागत है। तो बच्चों, अपनी HINDI VYAKARAN की बुक निकाल लो। हमने पिछली क्लास में हिंदी की गिनती पढ़ा था, है ना बच्चों? एक से बीस तक हमने गिनती पढ़ी थी। हमने एक से बीस तक अंकों में लिखना और शब्दों में लिखना सीखा था, है ना? तो आज हम उसका अभ्यास करेंगे। तो सभी पेज नंबर 54 निकाल लो और बुक फॉलो करो। अभ्यास प्रश्न एक, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर देखो, मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए किया हुआ है। ये क्या है बच्चों, देखो पहला वाला यहाँ पर दिया हुआ है बुक में, एक तीन, क्या है ये? तेरह। तेरह कहाँ लिखा है? इंग्लिश में, ये हिंदी में है अंक, ये शब्दों में लिखना और ये इंग्लिश में, ठीक है। तो पहला वाला क्या है? तेरह, थर्टीन, ठीक है। अभी ये क्या है देखो, एक और सात, वन सेवन सेवनटीन, मतलब सत्रह। तो सत्रह यहाँ पर आता है और कहाँ है देखो, अंत में। अभी ये क्या है देखो, आठ, मतलब एट। आठ कहाँ पर लिखा है? इधर, और उसके बाद इधर। ये क्या है देखो, एक पांच, वन फाइव फिफ्टीन, पंद्रह। यहाँ पंद्रह लिखा है और कहाँ लिखा है? इधर। अभी ये क्या है देखो, एक एक, ग्यारह, वन वन इलेवन, ग्यारह। इधर लिखा है और कहाँ लिखा है? इधर, ठीक है। अंत वाला देखो ये क्या है? पांच। यहाँ पर हमने किया था ना एक पांच, ये वाला पांच, तो कहाँ लिखा है पांच देखो यहाँ पर फाइव, ठीक है। ये है सही मिलान कीजिए। अब दूसरा देखो, सोचिए समझिए और पूरा कीजिए। यहाँ पर आपको शब्दों में लिखना है, उसके बाद हिंदी अंकों में लिखना है। देख लो ये वाला एक ऐसे लिखते हैं, दो तीन चार पांच छ सात आठ नौ दस। एक का एक, द में ओ की मात्रा दो, त में बड़ी ई की मात्रा न तीन, च में आ की मात्रा र चार, प में आ की मात्रा चंद्र बिंदु च पांच, छ ह छ, स आ त, स में आ की मात्रा त सात, आ ठ आठ, न में औ की मात्रा नौ, दस दस।
ग्, ये क्या है? ग्यारह, ग, आधा ग, देखो ये है आधा ग, फिर य में आ की मात्रा, र ह, ग्यारह, बारह, ये है बारह, ब में आ की मात्रा, र ह, बारह। उसके बाद तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। ठीक है, ग्यारह, बारह, तेरह कैसे लिखा है? त में एक ही मात्रा, र ह, तेरह, च में औ की मात्रा, द ह, चौदह, प में बिंदी, द के नीचे ये क्या है देखो, पदेन द्र, इसको क्या बोलते हैं? द्र। फिर ये ह, पंद्रह, स में ओ की मात्रा, ल ह, सोलह, स त्र ह, सत्रह, अ ठ में आ की मात्रा, र ह, अठारह, उ आधा न, पूरा न, फिर बड़ी ई की मात्रा स, उन्नीस। फिर ये क्या है? ब में बड़ी की मात्रा स, बीस। ठीक है, ये हुआ पेज नंबर फिफ्टी फोर। अभी पेज नंबर फिफ्टी फाइव सभी देखो। इन अंकों को हिंदी के अंकों और शब्दों में लिखिए। यहाँ पर इंग्लिश में अंक दिए हुए हैं, इनको हिंदी में लिखना है और फिर शब्दों में भी लिखना है। यहाँ पर दिया हुआ है, गिनकर आपको लिखना है सात, एक दो तीन चार पाँच छह सात। सात ऐसे लिखा जाता है हिंदी में, स आता सात। ये क्या है देखो, वन टू ट्वेल्व मतलब बारह, ये एक ये दो, मिल गया बारह, ब आ र ह बारह। ये क्या है? वन जीरो टेन। टेन को कैसे लिखते हैं? ऐसे हिंदी में लिखते हैं, दस दस, एक शून्य या एक जीरो। देखो ये क्या है? एक चार चौदह, वन फोर फोर्टीन ऐसे लिखते हैं। ठीक है, हल्का सा ऐसे नीचे लिखो, ये है एक, ये है चार, च में औ की मात्रा द ह चौदह। ये क्या है? वन सेवन सेवनटीन, सत्रह, एक सात, सत्रह, सत्रह। ये क्या है? थ्री, तीन। कैसे लिखते हैं? त में बड़ी ई की मात्रा न, तीन। ठीक है बच्चों, अभी देखो चौथा प्रश्न, सोचिए, गिनिए और हिंदी के अंकों में लिखिए। आपके घर में कितने लोग रहते हैं? आप में, आपको यहाँ पर लिखना है, हिंदी के अंकों में लिखना है, याद रखो, इंग्लिश में नहीं, हिंदी में लिखना है। आपके हाथों में कितनी उंगलियां हैं? दस। यहाँ पर लिखना आप, ठीक है। आपके नाम में कितने अक्षर हैं? अक्षर मतलब अल्फाबेट्स। आपके नाम में कितने अक्षर हैं आपको यहाँ पर लिखना है। आपके घर में कितनी कुर्सियां हैं, मतलब चेयर्स कितनी हैं, आपको यहाँ पर लिखना है। आपके कितने मित्र हैं, मतलब आपके कितने साथी हैं, दोस्त हैं, आपको यहाँ पर अंक लिखना है, ठीक है। तो ये आप खुद से करेंगे, ठीक है बच्चों। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। धन्यवाद। और आपको ये एक से बीस तक गिनती अच्छे से याद करनी है, ठीक है बच्चों। Bye bye.